आज हम बारविक अक्षा का पार दस भारत और उसके पड़ोसी देशों का तुलनात्मक विकास अनुभव की चर्चा करेंगे पिछले कुछ दशकों से देश में काफी आर्थिक परिवर्तन हुए हैं उन परिवर्तनों से आज वर्तमान में कोई भी देश अचूता नहीं रहा है चाहें वो विक्सित देश रहे हो या विकाशी परंतु उन सभी पर अल्पकालीन और दीरकालीन प्रभाव अवश्य देख पड़े हैं भारत की इस विश्टर पर हुए आर्थिक परिवर्तनों से अचूता नहीं रहा है इन आर्थिक परिवर्तनों का असर समाजिक और राजनेतिक शित्रों पर भी दिखा है और अर्थवेस्ताएं भी इससे प्रभावित हुई हैं विश्ट के सभी देशों ने अपने अपने को मजबूत बनाने के लिए लगातार निरंतर प्रयास किये हैं इन प्रयासों के आधीन उन्होंने अपने आपको संगटित किया है और विबिन समों का गटन किया निर्मान किया जैसे सार्क, येरोपियन यूनियन, एसान, जी एट, जी ट्विन्टी आदी अपने अपने विकास को उच्चाईयों पर पहुचाने के लिए अपने प्रोसी देशों को और उनके विकास की प्रक्रियाओं को सदैव जानने का प्रयास किया गया है ये भी जानना आविशक हो गया है कि उनके प्रोसी देशों की क्या क्या शक्तियां हैं और क्या कमजोरियां हैं। प्रांस्कृतिक राजनेतिक तता आर्थिक सर्रशना लगबग एक जैसी ही पाई गई है इस अध्याय में हम भारत और उसके दो बड़े समरूपी देश चीन और पाकिस्तान की तुलनात्मक चर्चा करेंगे भारत चीन और पाकिस्तान में समरूपता है परंतु समरूपता के साथ साथ इनमें राजनेतिक अवस्ताओं में बिन्टा भी देखी गई है पिछले करीब 50 से अधिक वर्षों में तीनों देशों की राजनेतिक स्वरूप अलग लग मिले हैं यहां एक बात को सपस्ट करना आवशक है कि भारत चीन और पाकिस्तान तीनों देशों ने विक देशों की आजादी या सुतंत्रता कहें एक साथ ही रही है जबकि चीन भारत और पाकिस्तान की तुलना में थोड़ा देर से अजाद हुआ इसका आजादी का वर्ष था उनने सो चानवे सुतंत्र भारत के प्रतम प्रदानमंत्री श्री जवाला नहरू जी ने अपने एक विश्लेशन में ये कहा था कि भारत और चीन के बीच में समाजिक राजनेतिक विचारधारा में भेध है परंतु यह नहीं भूलना चाहिए कि एशियाई देशों में हुए परिवर्तन एक शक्ति का प्रतीक भी है आरम से ही तीनों देशों ने एक साथ एक ही प्रकार से अ 1951 से चपन की अवधी के लिए गोशित किया इसी प्रकार पाकिस्तान ने भी वर्ष 1956 से एक सट के बीच में अपनी पहली पंचवशी योजना और चाइना ने अपनी पहली पंचवशी योजना 1953 से 58 के बीच में गोशित ऐसा देखा गया है कि असी के दर्शक में भारत पाकिस्तान और चीन तीनों देशों में सम्वृद्धी की दर प्रती व्यक्ति आये लगबग एक समान ही थी भारत और पाकिस्तान ने सुतंत्रता के पश्चात सार्वनिक शेत्र के स्रिजन निर्मान पर अत्यदिक बल दिया समाजिक विकास पर व्याय जैसे समान नीतियों का मैत्व दिया गया परन्तु आज इसमें भेद देखा जा रहा है अपने इस अध्याय को आगे बढ़ाने के लिए हम चीन और पाकिस्तान दोनों की चर्चा अलग लग से करेंगे सरपर्थम चीन की चर्चा करेंगे चीन एक दलिय शाशन के अधार पर गणराजे बना अर्थवियस्ता के समस्त महत्पुन शेत्र और संसाद्नों पर व्यक्तिगत स्वामित्व को हटा दिया गया तथा समस्त संसाद्नों पर सरकार के नियंतरण में ले लिया गया सरकार के आधीन ले लिया गया वर्ष 1998 में Great Leap Forward नाम के अभियान को प्रारम किया गया इस अभियान का मुख्यो देश था बड़े स्तर पर उद्योगिक विकास को प्राप्त करना, घरलू स्तर पर उद्योगों को इस्थापित करने के लिए लोगों को प्रुसाहित करना, क्रिशी शेतर में कम्नियोंस्म अर्थात सामोईक रूप से क्रिशी किये जाने पर बल दिया गया, चीन और रूस के मध्य संगर्ष होने के फल्सोरूप रूस द्वारा अपने समस्त विशेशग्यों को चीन से वापिस बुला लिया गया, जो चीन में उद्योगी करन में अर्थात 1966 से चेतर तक चला, इसमें चीन के चात्रों और विशेशग्यों को ग्रामीन शेतर में काम करने और अध्यन करने के लिए भेजा गया, इसमें विकास की दर, विदेशी व्यपार और निवे शेतरों में काफी सुधार देखने को मिला, उन ग्रामीन वा नगरिये उद्योगों को उत्पादन की अनुमती दी गई, जो स्थानिय लोगों के दोरा स्वामित वासंचालित थे, साथ साथ सरकारी उद्योगों को विशेश दरजा दिया गया, चीन की आर्थिक सुधार प्रक्रिया में दोरी कीमत प्रणाली को प्रियोग किया गया, आपको मैं यहां बताना चाहूंगा कि द्रवभी क्रीमत प्रणाली से हमारा आश्रे दो अलग लग परकार की कीमत प्रणाली द्ञा साथ आधऑ कीमत बेचे और आगतों को या माल को ख्री दें दूसरी और शेश समस्त क्रे विक्रे बजार कीमत पर किया जाए विदेशी निवेशकों को भी आकर्षित करने के लिए चीन के द्वारा विशेश आर्थिक शेत्र यानि स्थापित किये गए पाकिस्तान की चर्चा यह हमें नहीं भूलना चाहिए कि वर्ष 1947 से पूर्फ अर्थात आजादी से पूर्फ भारत और पाकिस्तान दोनों एक ही देश थे यही कारण है कि भारत और पाकिस्तान दोनों देशों ने अनेकों समस्याओं का सामना किया भारत के समान ही पाकिस्तान पी एक मिश्चित अर्थवेस्ता है आपको मैं बताना के मिश्चित अर्थव्यस्ता ऐसी अर्थव्यस्ता होती हैं जहां पर समझ संसाद्रों का बटवारा निजी शेत्र और सरकारी शेत्रों के मद्दे किया जाता है वर्ष 1950 और 1960 के दश्कों के मद्दे पाकिस्तान ने अनेको विबिन नियंत्रात्मक नीतियों का निर्मान किया नियंत्रात्मक नीतियों का मतलब ऐसी नीतियां जो विबिन प्रकार के आयात निर्यात और खीमतों पर नियंत्र लगाते थे इन नियंत्र नीतियों में उपभोगता वस्तों को प्रशुल्क संद्रक्षन प्रदान आधूनिक सयंत्रों का प्रियोग किया जाने लगा देश के कुछ चुनिंदा शेत्रों में सरकारी निवेश को बढ़ाया गया इन सब आर्थिक परिवर्तनों से खादानों के उत्पादन में तीव्र विकास की दर देखी गई पूंजीकत उद्योगों का राष्टे करण भी किया गया परन्तु वर्ष 1970 और 80 के दौरान पाकिस्तान ने आराष्टे करण की नीती को अपनाया और निजी शेत्रों को प्रोसाहित करने पर बल दिया इस समय पाकिस्तान को पश्चमी देशों से भी विदेशी साहता प्राप्थ होनी प्रारम हो गई गत वर्षों में परिणाम सुरूप पाकिस्तान में आर्तिक सम्वृद्धी और विकास की दर में तीव्र विद्धी की दर पाई गई पाकिस्तान में निवेश के लिए अनकूल वातावरन उत्पन हुआ और वर्ष 1988 के पश्चाथ पाकिस्तान का विकास पहले की तुलना में तीव रिकती से बढ़ा अपने इस अध्यन को और अधिक ग्यानवर्दक बनाने के लिए हम कुछ चुने हुए संकेकिक संकेतों का अध्यन करेंगे ये संकेत भारत, चीन और पाकिस्तान से समद्दित होंगे सबसे पहले हम जनसंक्या की बात करते हैं भारत की जनसंख्या 1352 लाग, पाकिस्तान की जनसंख्या 212 लाग, अपिक्षाक्रित भारत की जनसंख्या पाकिस्तान से बहुत अधिक है, चीन की जनसंक्या के विशे में अगर बात की जाए तो इसकी जनसंक्या 1393 लाग है जो की पाकिस्तान की अपिक्षा तो काफी अधिक है और भारत की तुलना में लगबग समानता है जनसंक्या के घनत्व के वारे में भी हम बात करेंगे आपको मैं यह बताना आविशक समझूगा कि जनसंक्या का घनत्व से हमारा आश्य होता है कि एक स्क्वैर किलो मीटर में कितनी जनसंक्या निवास करती है भारत के संदर में जनसंक्या का घनत्व 455 जबकि पाकिस्तान का 275 रहा है और चाइना जिसको हम अत्यंत जनसंक्या वाला देश कहते हैं जनसंक्या का घनत मात 148 रहा है लिंग अनुपात की द्रिष्टी में भारत में 1000 पुरुषों पर 924 मैला हैं चाइना में अपेक्षाक्रित ये लिंग अनुपात अधिक है पाकिस्तान में ये लिंग अ 943 है अर्थात 1000 पुरुषों पर महिलाओं की जनसंक्या अपेक्षाक्रित तीनों देशों में कम है जनसंक्या की वृद्धी की दर ये भी तीनों देशों में अलग लग रही है ये वार्शिक दर एक दिशमलब जीरो तीन प्रतिशत भारत में रही जबकि पाकिस्तान में इसका अनुपाद दो दिशमलब 05 प्रतिशत रहा चीन अत्यदिक जनसंक्या वाला देश होने के कारण यहां पर इसका अनुपाद 0.46 प्रतिशत रहा जनसंक्या के वृद्धी की दर चीन में कम होने का कारण था चीन की जनसंक्या नियंत्रक नीती चीन में सरकार की जनसं व्रिद्धी की दर 2018 की अनुसार काफी निम्न रही है यह निम्नता भारत और पाकिस्तान की तुलना में काफी नीचे स्थर पे थी यदि हम बात करें प्रजनंदर की तो इसका अनुपात 2.2 भारत में रहा जबकि 3.6 पाकिस्तान में और 1.7 चीन में रहा शहरी करण की दृष पाकिस्तान में ये दर 37 और चाइना में जहां पे शहरी करण सबसे अधिक देखने को मिला है वो है 60 प्रतीशत शहरी करण की दृष्टी से हमारे पास उपलब्द आंखडे 2018 के हैं भारत के संदर में ये 34 चाइना के संदर में 69 और पाकिस्तान की दृष्टी में 37 रहा है सकल गरिल उत्पाद की दृष्टी में भारत 5.7 चीन 10.3 और पाकिस्तान 6.3 प्रतीशत सकल गरिल उत्पाद की वृद्धी को दृष्टी में ये आंकडे द्शमलब 3.0 रहा है सकल मॉले व Zhu में विबन शेत्रों का योगदान रहा है ये शेत्र रहे हैं कृषी शेत्र अद्योगिक शेत्र और सेवा शेत्र की कृषी में भारत का ये योगदान लगबग 16 प्रतिशत रहा है चीन का योगदान 7.0 जबकि पाकिस्तान ने 24 प्रतीषत किर्शी शेत्र का योगदान दर्शाया है उद्द्योगों की द्रिष्टी से 30 प्रतीषत योगदान भारत का agreement सकल मुल्ले वर्दी में 41 प्रसेंट आपका रहा है चायना का और 19 प्रतीषत का योगदान पाकिस्तान का सेवा चेटर में अपेक्षा कृत पाकिस्तान का योगदान बहरत और चीन की तुनला में अधिक रहे भारत का योगदान 54 scorक Ox चीन can योगदान 50 लेकिं पाकिस्तान का योगदान 57 प्रशंथ के आसपास रहा कॉइभ बल का वित्रन भी प्रतीशत में दिखाया जा सकता है कारेबल का से हमारा अभीप्राय है देश की जो हमारी वर्किंग पॉपॉलेशन होती है जो कारेशील जिनसंक्या होती है उसको विभिन शेत्रों में जो बाटा गया उस बटी हुई जिनसंक्या को हम कारेशिल का कहते हैं कारेवल का बित्रण परतिशत में दिया एदूशतों यहां पर आपको मैं बताना चाहूंगा कि कारेवल से हमारा ABIOEPRAAY ऐसी श्रम्शक्ति से है जो देश के विभिन शेत्रों में चाल रत होते हैं भारत के दिश्टी कोण में कारेबल तीन शेत्रों में विभाजित किये जाते हैं कृषी शेत्र और द्योगिक शेत्र और सेवा शेत्र कृषी शेत्र को हम प्रात्मिक शेत्र भी कहते हैं और द्योगिक शेत्र को हम दुत्य शेत्र भी कहते हैं और सेवा शेत्र हमारे देश के 33 शेत् पाकिस्तान में कारशील जिनसंक्या का एक तालिस प्रतिशत भाग कृशी शेत्र में लगा हुआ है जो सकल मूले वर्दी में अपना योगदान दे रहा है इसके विपरीत और द्योगिक शेत्र की अगर चर्चा की जाए तो भारत की कारशील जिनसंक्या का लगभग 25 प्रति प्रतिशत और पाकिस्तान में ये अनुपाद लगभग 24 प्रतिशत के आसपास रहा है सेवा शेत्र की द्रिष्टी में अर्थात 30 शेत्र की द्रिष्टी में भारत का योगदान कुल कारशील जिनसंक्या का लगभग 32 प्रतिशत रहा है जो की चीन की तुलना में काफी कम ह चीन की आबादी का लगबग 46 प्रतीशत भाग कारिशील जनसंक्या सेवा शेत्र में कारे रत है जबकि पाकिस्तान में ये अनुपात 35 प्रतीशत है मानव विकास सुचकांक ये आकड़े हमें 2015 और 2018 की उपलब्द है ये आकड़े हमें मूल तोर पर किसी भी देश के विकास के मापदंड के बारे में दर्शाते हैं मानव विकास सुचकांक के आकड़े हमें 2015-18 की उपलब्द है इन आकड़ों का विशलेशन करके हम किसी भी देश के वास्तविक विकास का मापदंड देख सकते हैं मानव विकास के सुचकांक के अगर हम आकड़ों को देखें तो भारत का ये आकड़ा 0.647 और चीन का 0.758 रहा है भारत की तुनला में मानव विकास का सुचकांक चीन के तरफ अधिक वजन देता है पाकिस्तान के दृष्टी कोण में ये मानव विकास सुचकांक 0.560 अगर हम मानव विकास सुचकांक को देश के रेंग के हसाब से देखें तो भारत का स्थान विश्व के मानव विकास सुचकांक में 139 और पाकिस्तान का स्थान 152 है अगर विकास की दृष्टी में देखा जाए तो भारत की तुल्ला में चीन का स्थान काफी अच्छा है और ये विश्व के 85 स्वां स्थान रखता है इसी प्रकार जन्म के समें जीवन प्रतियाशा ये आंकड़े हमें वार्शिक उपलब्ध है भारत के इंदर जन्म के समें जीवन प्रतियाशा 69.4 प्रतियाशा रही है जबकि पाकिस्तान का दर अपेक्शाकरित कम 67.1 प्रतियाशा रहा है कि चीन ने इन आकड़ों के अंदर काफी उच्छाल दिखाया है चीन की दृष्टी कोड में जनम के दोरान जीवन प्रतियाशा अपेक्षाकृत भारत और पाकिस्तान से काफी मजबूत दिखी है जो की 78.7 प्रतिशत वार्शिक नजर आई इसी प्रकार अगर हम प्र 6,829 रही जबकि पाकिस्तान की प्रतिविक्ति आये जो की 5190 रही चीन एक विकाशील देश होने के बावजूत काफी अच्छी मजबूत प्रतिविक्ति आये को दर्शारा है जो की 16,217 यूएस डॉलर उपलग्द हो रही है इसी प्रकार गरीबी रेखा के लिए यदि हम प्रतिशत में आकड़ों का विशलेशन करें तो भारत में करीब 7.4 प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा के नीचे निवास कर रही है जबकि यह दर मात्र 46.4 प्रतिशत पाकिस्तान में है चाइना की अवस्था काफी गौर करने लाइक है एक एक आधुनिक देश एक तकनी प्रकोप है इसके बावजूद गरीबी रेखा का निम्न स्तर देखने के मिला चीन के अंदर ये गरीबी रेखा के नीचे की जनसंक्या मात्र 7 प्रतिशत पाई गई मात्रत्य मृत्यूद की दर भी इस विशलेशन का एक भाग है इसका अनुपात में प्रदश्यत करना आविशक है मात्रत्य मृत्यूद दर भारत में 174 प्रतिशत रही है पाकिस्तान में 178 और चीन में इसका निम्न यानि 27 प्रतिशत रही है इसी प्रिकार से कुपोशन के शिकार बच्चों की प्रतीशत भारत की एपिक्षा चीन के अंदर काफी निम्न पाई गई है भारत में कुपोशन्ट से शिकार बच्चे मात्र 37.9 प्रतीशत पाकिस्तान में 37.6 प्रतीशत जब कि चीन में ये 8.1 प्रतीशत ही पाई गए शिशु मृत्यु दर्की अगर हम प्रतीशत बात करें तो भारत में ये प्रतीहजार 29.9 प्रतीशत और पाकिस्तान में 27.2 प्रतीशत पाई गये चीन के अंदर शिशु-Mृतिष्ष ब्रत मात्र 7.4 प्रतीहजार पाई गई भारत के निर्यात और आयातों का विश्रेशन भी इस अध्याइख का वगदेश चीन के साथ बढ़कर एक लाग सत्रा हजार दो सो उनतिस करोड का हो गया अर्थात मूल तोर पर ये विकास दो दिशम लब 6 प्रतिश्यत के आसपा देखा गया इसी प्रकार पाकिस्तान के साथ जो निर्याद था 2341 करोड का था जो की वर्ष 2018-19 में बढ़कर 14,226 करोड का हो गया यहां विकास की दर 3 दिशम लोग साथ प्रतिश्यत रही इसी प्रकार आयात की दृष्टी कोड से 2045 में चीन को भारत के आयात की दृष्टी कोड में 2045 के दृरान चीन को कुल आयात किया गया 31,89 जबकि 2018-19 के दृरान भारत के आयात रहे 4,92,89 यह रही 10.3 प्रतिश्यत भारत दौरा पाकिस्तान से किये गया आयात 427 करोड जबकि 2018-19 के दृरान पाकिस्तान को आयात 3,476 करोड का किया गया यह आयात की वृद्धी धर लगबग 5.1 प्रतिशत रही आज के इस पार्ट को पढ़ने के पश्यात हमने भारत, पाकिस्तान और चीन के तुलनात्मग अध्यन किया अध्यन के पश्यात हमें ग्यात हुआ कि भारत को विकास के लिए किन-किन मापदंडों की आवश्यक्ता है और किस तरह से भारत, चीन और पाकिस्तान के आंकडों का विश्लिशन करके हम भारत के विकास की दर को बढ़ाने की चेश्टा कर सकते हैं नमस्कार क्या विश्ञाट 2 का विश्टा के विश्टा गिश्टा का सकते हैं नमस्कार